Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, CBSE ने नाइन्थ से ट्वेल्थ के सिलेबस को ईयर 2021 के लिए 30% रिड्यूस किया है, तो ये खबर आपने पढ़ ही ली होगी और ये भी चेक कर लिया होगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट से कौन-कौन से टॉपिक डिलीट हुए हैं। अगर अभी तक आपने चेक नहीं किया है तो आप C B S E academic dot nic dot in पर न्यू करिकुलम में चेक कर सकते हैं। अब CBSE के बाद स्टेट भी सिलेबस रिड्यूस करने की प्लानिंग कर रहे हैं। राजस्थान ने तो इसकी पहल कर दी है। अब इस वीडियो में हम बात करेंगे कि CBSE का सिलेबस रिड्यूस होने के बाद NEET 21 और JEE 21 के सिलेबस भी रिड्यूस होंगे या नहीं होंगे। तो दोस्तों, NEET व JEE का सिलेबस CBSE और स्टेट बोर्ड दोनों से लिया जाता है। अब ये ज़रूरी नहीं कि CBSE ने जो पोर्शन डिलीट किया है वही पोर्शन स्टेट बोर्ड भी डिलीट करे। मान लो CBSE ने फिजिक्स में लॉ ऑफ मोशन को डिलीट किया है और स्टेट बोर्ड ये पोर्शन पढ़ाया जा रहा है, तो NEET व JEE में ये कैसे डिलीट होगा? तो दोस्तों, मेरा ये मानना है कि NEET 21 और JEE 21 का सिलेबस सेम ही रहेगा। CBSE के 30% syllabus reduced से NEET 21 और JEE 21 के सिलेबस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अभी तक एचआरडी मिनिस्टर ने NEET व JEE 21 के सिलेबस के बारे में कोई क्लियर नहीं किया है, क्योंकि अभी इसमें समय है और एंट्रेंस एग्जाम के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में सिलेबस इंडिकेट होता है। इन सब बातों को देखते हुए अगर आप NEET 21 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो मेरी आपसे यही सलाह है कि आप NEET 2020 के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में जो सिलेबस दिया गया है उसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करें। आपका ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि अगर आप NEET 21 की तैयारी कर रहे हैं और कोचिंग में स्टडी करना चाहते हैं तो कोचिंग वाले आपको फुल सिलेबस की तैयारी करवा ही देंगे, मगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो NEET के फुल सिलेबस की ही तैयारी करें। इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।